अम्दावादना आश्टोडिया विसार माँ अवेली अजरत मुहम्मत साले नामनी दर्गानों संदल उजवायों जो दर्गा मां आराम फर्मावी रेली अस्टीना इतियास विसे वाद करिये तो तिमनों नाम हज़त मुहम्मत साले रह्मत अले चे अने दर्गा पर अनेक अकीनत बंदों पुतानी मुरादों लईना आवे चे जमनी मुरादों पूरी पन थाए चे इतुद नहीं दर्गा नी एक मुटी करामत पन चे के जे मुए व्यक्ती ने सरीरे कोई इजा के तक्लीप होए ते दर्गा मां आवे चे अने दर्गा मां दी कोई एक पत्थर उपाडी ने कुताना सरीरे रगाड़े चे अने त्यार बाद दुआ करे चे तो अल्ला ना फदलो करम ती अने अज़रत मुम्मस साले रहमत अला आए ना वसीला दी तेनी तक्लीप दूर थे जाए चे आम दर्गा नी कारामत होती अत्यार सुधी मां गणाज लोको ए फेज हासील करे चे अने अत्यार बाद लोको करी रहा चे अने तेमना जीवन कार दर्मियान गणीबती इसलामी किताबों पन लखी आदी जेनों फेज हाल लोकों ने मड़ी रहा हो चे अज़रत मुम्मस साले रहमत अला आए मुराद बख्ष नो लकप पन मड़े लो चे एतला माटे तेमने मड़े छे के तेमनी दरगा पर जीवन व्यक्ति पता ने मुराद लेने आवेज है यदंनी मीठी दूली पर फातियो आपी ने दुआ मांगे छे तो तेनी मुराद जरूर पूरी थाय चे अने मुराद बख्ष नों लगप पन मड़े हो जे हाम मुरादोंने पूरी करती अने करामतो वाड़ी दर्गा एटले हज़त मुंबस साले रहमतुल्ला अलेयर नी दर्गानू शुक्रवाद इसानी नमाज बात खुबस साध्गी अने पाकी सापी नी साथे अकीदत मंदो ये संदल वुजू ये थू जमा मुंबस साले रहमतुल्ला अलेयर ना खांदान थी गणा फुरू सोय पुतानी मेनत थी संदल अने चादर तेमच फूलोंने दर्गामा पेश करिया था अने लोकों इपन खुबस शांती अने अजब वहतलाम थी संदल जीदो थू त्यार बात दर्गामा सलातों सलाम दूआ अने फातिया था थी समाम लोकों ने नियाज कवड़ाव माविया थी शाबान अली आरहड़क्या ऐसा नीट गुजराद आया ये करम नहीं तो क्या है मुझे जब भी गम ने गेरा मेरा साथ सब ने छोड़ा तुम अनद को आया ये करम नहीं तो क्या है सिख स्वाले पिया की चादर है सिख स्वाले पिया की चादर है सिख स्वाले पिया की चादर है मेरा नाम सिख स्वाले पिया की चादर है मेरा नाम सिख स्वाले पिया की चादर है हजरत मौलाना नौरोदिन साब के पांच साबजादे थे उन में सी एक वली है हजरत साथ साल की उमर के अंदर कुरान हाफिज आप हुए और आपने दिली के अंदर हजरत मौमत आजम जो आलमजेब के साबजादे उन्होंने डेली आपको बुलाया था और वहां आपने अर्रहमान की सुरत पड़ी और वो इतने खुश हुए कि उनके बदले में आपने जो है उनको तौफ़े के अंदर इनामी में एक गाउं दिया उसका नाम वीरम गाम में ताजपुर गाम में वो दिया आपने और तौफ़े के अंदर एक हाती भी आपको पेश किया इनाम के अंदर अच्छाई, यहां के अतराफ के लोग तो माशाळलह बहुत ही खिद्मत गुजार है जवान, बड़े, और और बच्चे सभी मिलके या माशाळलह बहुत शानदर संदर्शरीफ के अंदर शिर्कत करते है काफी उनकी मेनते है, बहुत हिद्मत करते है उसके अलावा आजू बाजू के भी लोग जो है इसके अंदर शिरकत करते हैं और पूरी-पूरी अपनी खिद्मत अंजम इसमें देते हैं मेरा नाम इर्फान हुसेन, हुसेन अद्दीन काजी है और मैं शेहर काजी मुहमद श्वियप का छोटा भाई हूँ और मैं इसी खानदान से तालूब रगता हूँ जी मुहमद साले साथ जो हैं एक जमाने के इनके बहुत बड़े विद्वान माने जाते हैं ये हाफिज भी थे, कारी भी थे और इनको दो मरतबा दिली तलब किया गया था, मुगल बाजशाओने एक फरुक सियर के जमाने में और मुहमद शाह के जमाने में और जब भी इनको यहाँ पर बुलाए जाता था, उनको आने जाने का खर्च दिया जाता था इनाम पेश किया जाते थे, और जमीन जाइदा से इनको माला माल किया जाता था और इनके वफाद भी दिली में हुई थी और इनका जो ताबूत है दिली से ही अम्दाबाद के लाए गया था और जो मुराद लेके आता है और उनकी मुराद पूरी होती है खौयश उनकी पूरी होती है और उनकी ये ख्वाइश थी कि जब भी मेरे पास मेरे चोखट से जो भी मांगे तो मेरे थूली के नियास पेश करें और मुराद मांगे मैं उनकी मुराद पुरी करूँगा आपको एक बात बताना चाहूंगा कि ये जो मुहम्मद साले साथ जो है वो सहर वर्दिया सिलसिले से तालुक रखते हैं और जो शायलम सरकार का भी सिलसिला वो भी सहर वर्दिया सिलसिला है और जो इनके जो वालिद साथ हैं मौलाना मुहमद नूरुदीन साथ उनके जो पिरो मुर्शद हैं हज़र्द महभू बैलम वो भी शालम सरकार के खांदान से तालूग रहते हैं यह हज़र्द मौहमद साले साथ जो पिरिबापा से भी जाने जाते हैं इनका तकलूस इर्फान है और इनका जो शजराए नसर नामा जिसा कहते हैं वो आगे मिलके अज़र्द अमीर मौमिनीम अज़र्द सज्दिक रदियालाव ताला से जाके मिलता है सिद्दी की असले हैं इनकी दो तरस्नीफात जो है वो अभी जैसे बताए नूरुल मारफात और नूरुल एन इसके लवाब बहुत सारी किताबे हैं के जो अभी फिल हाल यह जो पीर मौम्मत सा लाइबरेरी के अंदर किताबे मौजूद है इनकी और इनके वालिज साब की लिखी हुई और यह ज़र्स चिर्फ साथ साल की उमर में कुरान आफीज और मकरश के साथ थे और इनके वालित साब जो थे इनौँझे यहाँ पर यह मतलब जो शुरू हुआ तो दूर दूर दराज से मतलब जो लोग यहां पर पढ़ने आते यह तमाम आसपास देखो के तो हर घर में एक महराब दिकाए देगी वह महराब दर असल यहां पर मतलब जो है वह बच्छे पढ़ने आते थे वह इस्टेबल होते यहां पर रहकर तो इस जब ही फैमस हुआ और मदरसा मज़िद के नाम से तो इनके वाली सब जो है जो बाद में मौला ना मौम्मद नूरद्दिन साहब इन्हों ने मजजिद की तामिर की और उस पर एक लाग चौविसज़ रुपे उस जमाने में खर्च हुआ और हर रोज दो रुपे शाही खजाने में से साहिब मज़र के लिए दो रुपे रोजाना मतलब नियाज के लिए और हर महीने की सोलवी तारिक को 220 रुपे एमसा बास्ता के खजाने में से इनके यहां पर आते दें नियाज के लिए मैंने ना मुहमाद अकबर अर्टि शिंग वाला है? अधरड़ शेख मौमाद स्वार हमाद बला सरकार की एक ऐसी करामत है कि जो सक्स यहां आता है कि जिसकी मराद पुरी नहीं होती है वो सक्स दिल में मुराद रखके आता है, जाइस मुराद रखके आता है चन्द दिनों में सरकार करम से उनके मुराद पुरी हो जाती है दूसरी बात ये कि आज तक जिसको भी कोई बिमारी होई है तो अधरत की ये करामत है कि अधरत के आंगन से कोई पत्थर उठा ले पत्थर उठा कि उसको अपने जिसमें अगर कोई भी बिमारी हो उस पे आपका पत्थर मुबारक गुमा ले तो अल्ला के गरम से इनके हुकम से वो बिमारी शिफा होती इनकी ये करामत है मुझे भी ये करामत के बारे में मेरे पर नाना ने बताया था जो आज मैं आपको इसके तफसिर के साथ थोड़ा में बताना चाहता हूँ मैं तो अपने आपको ये खुस्नसीब समझता हूँ कि अल्ला थाला ने मुझे लोग दुनिया की दौलत हासिल करते है मैंने मेरे वली वली की ताजी मासिल कर ली मैं उनके कदमों में पढ़ा रहा आज मुझे आए ल्ला थाला ने ऐसा नवाज दिया है कि आगे भी मैं उम्मीद करता हूँ खाली आगे इनकी चौकट पर अरच करता हूँ सुबा मेरा काम हो जाता है क्यों हो जाता है दिले मुहबत मेरे रहे दिले मुहबत मेरे रहे मैं उनका रहा दिले मुहबत मेरे रहे मेरा नाम इम्तियाज डकन जी वाला है और मैं इसी महले में रहता हूँ सरकार के आस्ताने लिए इम्तियाज जी आज बहतरीन दीन माना जा रहा है जिस तरह से जो हस्ती है मुहम्मद साले साहब रदियल्लाव ताला अंहू का आज संदल सरिफ मनाएगा सबसे बहले तो यह ब तकरिबन 500 साल उप्पे हो गए इन दर्गा को और इस दर्गा की खासियत तो ऐसी है कि यहां सरकार जिसे चाहे उससे खिदमत ले सकते हैं जिबान निकालने वाले आए कि यह काम मेरे शिवा कोई नहीं कर सकता बागी सरकार का हुक्म हो वह यहां रह सकता है और मैंने अपन पास साथ साल का था जब अपने घर में इनकी दिदार किया था मासाला बहुत खूबसुरत और बहुत नूर वाले तामत ऐसा है कि इनका जलाल बहुत था जैसे पहले कोई नापक औरत पीछे से दर्गा के पीछे से निकल जाए या कोई जानवर पेशा पाखाना कर दे तो अब जैसे जैसे इस महले में बस्ती हुई है और आपका जलाल भी आपने ठंडा कर दिया है जैसे लोग सुकुन से रह सके और उनको कुछ तकलीफ नहीं लेख जैसे प्रिए प्री आपका प्री नहीं